प्रस्तुत श्लोक महाकवि भारवि प्रणीत किरातार्जुनीयम् महाकाव्य के प्रथम सर्ग का चालीसवां श्लोक है। इस श्लोक में युधिष्ठिर की पहले की अवस्था और अब की अवस्था का वर्णन करती हुई द्रौपदी कहती है। अनारतम यौ मणिपीठ शयिना वरंजय जयद राजशिरः स्रजाम स्रज रजः। निषीद तस्तौ चरणौ वनेषु ते मृगद्विजालून शिखेषु बहिर् बर्हिषाम। अनारतम अर्थात निरंतर। अनारत अर्थात निरंतर, यौ अर्थात जो चरणों के बारे में बताया गया है युधिष्ठिर के, कि यौ जो मणिपीठ शाइना, मणिमय पीठ पर रखे जाने वाले जो चरण थे युधिष्ठिर के, वो पहले कहाँ रखे जाते थे? मणिपीठ शाइना, मणिमय पीठ पर रखे जाने वाले। वरंजय राजशिरः सृजाम रजः, और सृजाम अर्थात मालाओं से, रजः यानी पराग से, जो प्रणाम जो प्रणाम करते थे उन राजाओं के शिरः अर्थात मस्तक की सृजाम मालाओं के पराग से। निषीद जंगलों में तस्तौ चरणों, वे चरण जंगलों में स्थित हैं। वनेषु ते जिन चरणों को मणिमय पीठ पर रखे जाते थे वो इस समय जंगल में निषीदत अर्थात स्थित हैं। वनेषु अर्थात वनों में या जंगलों में स्थित हैं। मृग द्विजालून शिखेषु बहिर्षाम, बहिर्षाम अर्थात कुशाओं के, और मृग द्विजालून शिखेषु मृगों और ब्राह्मणों के द्वारा तोड़े गए अग्रभाग वाले कुशाओं पर रखे गए हैं। अन्वय से सबसे पहले अर्थ देखते हैं। अनारतम, अनारतम अर्थात निरंतर, मणिपीठ शायनौ मणिमय पीठ पर रखे जाने वाले, हमेशा आपके जो चरण हैं, यौ चरणों आपके जो दोनों चरण हैं वो निरंतर रूप से मणिमय पीठ पर रखे जाने वाले थे। राजशिर अर्थात राजाओं के, सृजाम प्रणाम करते हुए राजाओं के मस्तक की मालाओं के रजय अर्थात पराग से अरंजत रंगा करता था।
जो पहले कभी राजाओं के मस्तक की पराग से रंगे करते, रंगा करते थे, तौ ते वे दोनों आपके चरण मृग द्विजालून शिखेशु मृगों एवं ब्राह्मणों के द्वारा तोड़े गए अग्रभाग वाले बहिर्शाम कुशाओं के वनेशु जंगल में स्थित निषीदत स्थित रहते हैं। अनारतम यो मणिपीठ शाइना वरंजय राज शिर सजाम सजह कि निरंतर मणि निर्मित चौकी पर सुशोभित रहने वाले आपके जिन चरणों को राजाओं के मस्तक की मालाओं को, मालाओं का पराग रंजित किया करता था। निषेध तस्तौ चरणौ वनेषु ते मृग द्विजालून शिखेषु वैशाम। वे अब वे ही आपके दोनों चरण मृगों तथा ब्राह्मणों द्वारा छिन्न नौकों वाले कुश समूहों पर चलते हैं। तो द्रौपदी युधिष्ठिर से कहती है कि साम्राज्य का उपभोग करते समय तो जो तुम्हारे चरण हैं वो सदा मणियों से जड़ित पाद पीठ पर रखे जाते थे और झुककर प्रणाम करने वाले सामंत राजाओं के मस्तक की पुष्पमालाओं के पराग से अनुरंजित हुआ करते थे। वही तुम्हारे चरण आज इन कुशों के वनों में, जिनके अग्रभाग हरिणों व द्विजातियों द्वारा काट लिए गए हैं, ऐस पढ़ते हैं। स्थिति यह है कि जो पैर जो पैर पहले राजाओं की मालाओं के पराग से लाल होते थे, वही अब तीक्ष्ण कुशाओं से क्षत विक्षत होकर लाल होते हैं। संस्कृत व्याख्या देखिए। अनारतम अर्थात निरंतरम मणिपीठ शायनौ मणि जटित पादपीठ संस्थितौ यौ ते चरणौ यौ तव पादौ राजशिरः सृजाम भूपति मस्तक मालानाम रजः पुष्परागः अरंजयत अलकाचकारः तौ ते चरणौ तौ ते पादौ मृगा मृगद्विजालून शिखेषु हरिण ब्राह्मणो छिन्न अग्रभागेषु वरीषां कुशानां वनेषु अरण्येषु निषीदतः तिष्ठतः। यहाँ पर वर्ण वृत्ति से वर्णों की जो वृत्ति है से अनुप्रास और विरूप संघटना का वर्णन होने से विषम अलंकार का प्रयोग किया गया है।